हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel A class videos channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th क्लास इतिहास का टॉप ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव प्रश्न तथा उत्तर। आपको इसमें उत्तर भी बताएंगे, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा। ओके, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए गए हैं और यह वीडियो इस सीरीज़ का पार्ट फोर है। अभी तक अगर पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का वीडियोज नहीं देखे होंगे तो इसी वीडियोज के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जाकर के उन सभी वीडियोज देख सकते हैं। ओके, और आपको ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी का क्रैश कोर्स का वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जाकर के उन सभी वीडियोज़ देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। इससे पहले हम कुछ क्वेश्चन करवा चुके हैं फ्रेंड्स, उन सभी क्वेश्चन का जो वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप जा करके उन सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कृष्ण देव राय संबंधित है। तो ऑप्शन ए है बहमनी से, ऑप्शन बी है फ्रेंड्स जौनपुर से, ऑप्शन नंबर सी है मथुरा से और ऑप्शन नंबर डी है विजयनगर से। तो जो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर डी विजयनगर से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा किसने कहा था? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है तेज बहादुर ने, ऑप्शन बी है फ्रेंड्स सुभाष चंद्र बोस ने, ऑप्शन नंबर सी है मोतीलाल नेहरू ने और ऑप्शन नंबर डी है भगत सिंह ने। तो जो तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा जो ये बोले थे फ्रेंड्स वो बोले थे option number B Subhash Chandra Bose ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मावत के रचयिता कौन थे? तो जो पद्मावत के पद्मावत के जो रचयिता थे फ्रेंड्स वो थे option number B Malik Muhammad Jaisi. Okay, next question है, वीरशैव पंथ के प्रवर्तक कौन थे? तो जो इसका यहाँ पे ऑप्शन है फ्रेंड्स रामानुज, ऑप्शन बी है रामानंद, ऑप्शन नंबर सी है शंकराचार्य और ऑप्शन नंबर डी है बसवन्ना। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number D Basavanna. Okay, next question है, अशोक द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ? तो जो अशोक द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म जो प्रचलित नहीं हुआ था फ्रेंड्स वो ब्रिटेन में नहीं हुआ था। ओके, जो अशोक द्वारा जो बौद्ध धर्म चलाए गए थे वो आ, मतलब ब्रिटेन में प्रचलित नहीं हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह सौ ईस्वी और एक हज़ार ईस्वी के बीच किस वेद का संकलन हुआ? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है सामवेद, ऑप्शन बी है अथर्ववेद, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स यजुर्वेद और ऑप्शन नंबर डी है ऋग्वेद। तो जो इसका सही आंसर है वो है option number D Rigveda. Okay, next question है, पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया? तो जो पुर्तगालियों ने जो गोवा पर अधिकार किया था फ्रेंड्स, वो किया था ऑप्शन नंबर सी 1510 ईस्वी में। ओके, पुर्तगालियों पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर 1510 ईस्वी में अधिकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह के में विद्रोह होने वाला पहला व्यक्ति था। यहाँ पे 58 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अठारह के विद्रोह में शहीद होने वाला पहला व्यक्ति था। ओके, तो जो अठारह के विद्रोह में जो पहला व्यक्ति जो शहीद हुए थे फ्रेंड्स, वो हुए थे option number B Mangal Pandey. इसका जो सही आंसर है वो है option number B Mangal Pandey. Okay, next question है, ईसा पूर्व छठी और चौथी शताब्दियों के बीच सबसे शक्तिशाली महाजनपद इनमें से कौन था? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है मगध, ऑप्शन बी है कौशल, ऑप्शन नंबर सी है अंग और ऑप्शन नंबर डी है अवंती। तो जो छठी और चौथी शताब्दियों के बीच जो सबसे शक्तिशाली महाजनपद था फ्रेंड्स, वो था option number A Magadh. Okay, सबसे शक्तिशाली जो महाजनपद था वो था मगध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन हड़प्पा सभ्यता का पूरा स्थल नहीं है? तो जो हड़प्पा सभ्यता का जो पूरा स्थल नहीं है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, यहाँ पे इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, और यहाँ से आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, पुरातत्व के स्रोतों से आप क्या समझते हैं? ओके, तो यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, तो चलिए देखते हैं आंसर क्या है। भारत का इतिहास जानने के लिए यह तीसरा महत्वपूर्ण स्रोत है। ओके, भारत का इतिहास जानने के लिए यह तीसरा महत्वपूर्ण स्रोत है, जिसको पुरातत्व विभाग कहा जाता है, जिसको पुरातत्व विभाग कहा जाता है, जिनके द्वारा अनेक शिलालेख, स्तंभ, स्तूपों, धातु मुद्राओं का पता चलता है, जो इतिहास की जानकारी के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण साधन है। तो चलिए अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कार्बन चौदह विधि से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, तो चलिए देखते हैं आंसर क्या है। तिथि निर्धारण की वैज्ञानिक विधि को कार्बन चौदह विधि के नाम से जाना जाता है। ओके, तिथि निर्धारण की वैज्ञानिक विधि को कार्बन चौदह विधि के नाम से जाना जाता है। सामान्य किसी भी जीवित वस्तुओं में कार्बन बारह और कार्बन चौदह समान मात्रा में पाया जाता है। मृत्यु की अवस्था में सी और ट्वेल्व स्थिर रहता है।
और मृत्यु की अवस्था में सी ट्वेल्व स्थिर रहता है, किंतु कार्बन और चौदह का निरंतर छः होने लगता है। कार्बन का अर्थ आयु काल पचपन सौ अड़सठ प्लस माइनस तीस वर्ष होता है, अर्थात इतने वर्षों में उस पदार्थ में सी फोर्टीन की मात्रा आधी रह जाती है। इस प्रकार वस्तु के काल की गणना की जाती है। जिस पदार्थ का कार्बन चौदह की मात्रा जितनी कम होगी वह उतनी पुरानी मानी जाएगी। इसी को कार्बन चौदह विधि से जानते हैं। ओके, अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हड़प्पा सभ्यता के विस्तार पर प्रकाश डालें। आपको हड़प्पा सभ्यता के विस्तार पर प्रकाश डालना है, तो चलिए देखते हैं आंसर क्या है। यहाँ पे आंसर है हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बहुत अधिक था। ओके, जो हड़प्पा सभ्यता का विस्तार था फ्रेंड्स वो बहुत अधिक था। यह लगभग बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ साठ वर्ग किलोमीटर तक फैली हुई थी। ओके, इनमें पंजाब, सिंध, राजस्थान, गुजरात तथा बलूचिस्तान के कुछ भाग और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के संभावित विभाग सम्मिलित थे। और इसमें पंजाब, सिंध, राजस्थान, गुजरात तथा बलूचिस्तान के कुछ भाग और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के संभावित विभाग सम्मिलित थे। इस प्रकार इसका विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान समुद्री तट से लेकर उत्तर पूर्वी में मेरठ तथा सॉरी फ्रेंड्स मेरठ तक था। ओके, इसका मुख्य केंद्र हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, आलमगीरपुर आदि थी। <clears throat> अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जैन धर्म के उपदेश को लिखे। आपको जैन धर्म के उपदेश को लिखना है, तो चलिए देखते हैं आंसर क्या है। यहाँ पे आंसर है चौथा का, जैन धर्म के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित हैं। ओके, जो जैन धर्म के उपदेश है फ्रेंड्स वो निम्नलिखित हैं। तो यहाँ पे पहला है अहिंसा। ओके, यहाँ पे पहला है अहिंसा, दूसरा है वेदों में विश्वास, तीसरा है आत्मा का अमरता फ्रेंड्स, और चौथा है जीव का सर्वोच्च उद्देश्य निर्वाण की प्राप्ति, और पांचवा है फ्रेंड्स यानी ये इसी में है और सभी जीवों के प्रति दया की भावना। ओके, जीवन का सर्वोच्च उद्देश्य निर्माण की प्राप्ति और सभी जीवों के प्रति दया की भावना। ये थे फ्रेंड्स चार नंबर क्वेश्चन का आंसर। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
और यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, यानी पांचवा नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? यहाँ पे क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण बताना है। तो चलिए देखते हैं आंसर क्या है फ्रेंड्स। यहाँ पे एक आंसर है लॉर्ड डलहौजी के लैप्स की नीति के कारण अनेक भारतीय शासक अंग्रेजों के विरुद्ध हो गए। ओके, अंग्रेजों ने भारत को इंग्लैंड के कारखानों के लिए कच्चा माल खरीदने और तैयार माल बेचने की मंडी समझा हुआ था। <clears throat> इसलिए उन्होंने भारतीय व्यापार तथा उद्योगों को नष्ट करने पूरे प्रयत्न किए, जिससे देश में गरीबी फैल गई। अंततः लोग ब्रिटिश राजा से घृणा करने लगे थे। भारतीय सैनिकों में भी अंग्रेजों के प्रति और संतोष था। उन्हें अंग्रेज सैनिक की अपेक्षा बहुत कम वेतन मिलता था और जो भारतीय सैनिक थे फ्रेंड्स, उनको जो अंग्रेज के जो सैनिक थे उनसे बहुत कम ये अपेक्षा वेतन मिलता था, समझे। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। फिर उनसे बुरा व्यवहार भी किया जाता था और जो भारत के सैनिक होते थे उनसे बुरा व्यवहार किया जाता था। वह इस अन्याय को अधिक देर तक सहन नहीं कर सकते थे और जो भारतीय सैनिक थे वह इस अन्याय को अधिक देर तक सहन नहीं कर सकते थे। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में सरकार ने सैनिक से पुरानी बंदूकें वापस लेकर उन्हें एनफील्ड राइफल दे दी। इन रायपुर में गाय और सुअर की चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग होता था। अंततः भारतीय सैनिक ने इनका प्रयोग करने से इनकार कर दिया। धीरे धीरे यह घटना बहुत गंभीर हो गया, जिससे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई। ओके, ये थे फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन को ऑल कर, नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। वहाँ पे ऑल सेलेक्ट करके फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। ओके, अगर कोई आपका सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।